नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं kajal narayan. शुरुआत करेंगे सुबह के खास बुलेटिन की। देश में जानलेवा कोरोना वायरस की दूसरी लहर का कहर अब भी जारी है। भले ही नए मामलों की संख्या में गिरावट देखी जा रही हो, लेकिन अभी भी देश में हर दिन हजारों लोगों की मौत हो रही है। दूसरी लहर के बाद अब देश के तमाम राज्य सतर्क हो गए हैं। दिल्ली, गुजरात और केरल समेत कई राज्यों ने संभावित तीसरी लहर से निपटने के लिए कमर कस ली है। तो आपको बताते हैं कि इनमें कौन-कौन से ऐसे राज्य हैं जिन्होंने क्या-क्या तैयारियां की हैं। दिल्ली में कुल 27 पीएसए ऑक्सीजन संयंत्रों को चालू कर दिया गया है। इनके अलावा केंद्र सरकार द्वारा पहले ही 6 संयंत्र शुरू किए गए हैं और 7 जल्द ही शुरू होने जा रहे हैं। जुलाई तक दिल्ली में 17 और ऑक्सीजन संयंत्र शुरू होंगे। दिल्ली सरकार तीसरी लहर के मामले में कोरोना से निपटने के लिए ऑक्सीजन टैंकर भी खरीद रही है। गलवान घाटी में चीनी सैनिकों के साथ हुई झड़प को एक साल हो चुका है। पिछले साल 15 जून को चीन के सैनिकों ने गश्त के दौरान समझौते के खिलाफ जाकर भारतीय जवानों पर हमला कर दिया था। इसके बाद दोनों देशों के सैनिकों के बीच झड़प शुरू हो गई थी। इस झड़प में भारत के 20 सैनिक शहीद हो गए थे, जबकि चीन ने सिर्फ 4 सैनिकों के मारे जाने की बात कबूल की थी। एक साल पूरा होने के बाद अभी सीमा पर शांति है और सैनिकों के पीछे हटने का काम लगातार जारी है, लेकिन विश्वास का माहौल बन नहीं पा रहा। इसकी वजह यह है कि चीन ने जितनी भी बार कोई वादा किया हो उसे कभी भी पूरा नहीं किया है और उससे परे जाकर हमेशा वादा खिलाफी की है। कांग्रेस का 6 सदस्यीय प्रतिनिधिमंडल दल प्रतापगढ़ जाएगा। कांग्रेस नेताओं का ये दल पत्रकार सुलभ श्रीवास्तव के परिजनों से मिलेगा। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष अजय कुमार लल्लू के निर्देश पर कांग्रेस नेता मृतक पत्रकार के परिजनों से मुलाकात करने के लिए पहुंचेंगे। सुलभ के परिजनों ने घटना के बारे में जानकारी जुटाएंगे और प्रदेश कांग्रेस कमेटी को रिपोर्ट भी सौंपी जाएगी। आपको बता दें कि संदिग्ध परिस्थितियों में पत्रकार की मौत हो गई थी और गंभीर अवस्था में उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया था। उससे पहले ही वो लगातार आशंका जता चुके थे कि क्योंकि लगातार उन्हें धमकी मिल रही थी जान से मारने की। uttar pradesh में मानसून समय से पहले पहुंच गया है। 50 साल में पहली बार 15 दिन पहले यूपी में मानसून ने दस्तक दे दी है। लखनऊ, कानपुर आसपास के शहरों में बारिश का अलर्ट जारी कर दिया गया है। करीब एक हफ्ते तक भारी बारिश की संभावना है, लेकिन दिल्ली वालों को इंतजार करना पड़ सकता है। आपको बता दें कि दिल्ली में इस वक्त भीषण गर्मी पड़ रही है और लोग अब पूरी तरह से त्रस्त होकर बारिश का इंतजार कर रहे हैं। बॉलीवुड एक्ट्रेस कंगना रनौत ने अपने पासपोर्ट रिन्यूअल की मांग करते हुए बॉम्बे हाई कोर्ट का रुख किया है। उन्होंने कोर्ट में आवेदन करते हुए कहा है कि बांद्रा पुलिस द्वारा उनके खिलाफ घृणित ट्वीट और देशद्रोह के लिए दर्ज की गई एफआईआर के चलते पासपोर्ट अथॉरिटी इस पर आपत्ति उठा रही है। इस मामले में उनकी बहन रंगोली चंदेल भी आरोपी हैं। कंगना ने अपने आवेदन में लिखा है कि चूंकि वो एक अभिनेत्री हैं, इसलिए उन्हें प्रोफेशनल मीटिंग के लिए देश भर के अलावा इंटरनेशनल ट्रेवल करना होता है। कंगना ने जानकारी दी है कि उन्हें एक फिल्म की शूटिंग करनी है जिसमें उनका लीड रोल है, जिसके लिए उन्हें 15 जून से अगस्त 2021 तक बुडापेस्ट की यात्रा करनी है। सुबह के इस खास बुलेटिन में इतना ही। पूरे दिन अपडेट रहने के लिए आप देखते रहिए News World India.